हाय फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे कंपोनेंट ऑफ connective tissue के बारे में। पार्ट फर्स्ट में हमने connective tissue को एक बेहतरीन एग्जाम्पल के थ्रू समझा था। आज भी हम कंपोनेंट ऑफ connective tissue को एक बेहतरीन एग्जाम्पल के थ्रू ही समझेंगे ताकि आपको इजीली समझ आ सके और लॉन्ग टाइम तक आपको कंपोनेंट ऑफ connective tissue याद रह सके। तो आइए जान लेते हैं। एग्जाम्पल में हम आज एक सेवई की खीर लेते हैं। एक सेवई की खीर किस किस चीज़ों से मिलकर बना होता है? First sevai, second dry fruits and third milk. इन तीन चीज़ों से मिलकर बना होता है। बाकी अदर चीज़ें भी होती है बट ये थ्री चीज़ें मेन होती है। ठीक है, उसी प्रकार connective tissue भी तीन चीज़ों से मिलकर बना होता है। First fibers, second cells and third matrix. Fiber जो है सेवई के जैसे दिखता है और हमारे ड्राई फ्रूट्स क्या हो गए? सेल हो गए। सेल कैसे होते हैं? ड्राई फ्रूट्स के जैसे होते हैं। और matrix कैसा होता है? मिल्क के जैसा होता है। इन तीनों से मिलकर ही connective tissue का निर्माण होता है। ये थ्री components को हम एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। First fibers. Fibers में कौन से कौन से fibers ऐड होंगे? Collagen fibres, elastic fibres and reticular fibres. ये तीनों fibers हो सकते हैं। ये तीनों fiber में से कोई एक भी fiber हो सकता है या तीनों भी प्रेजेंट हो सकते हैं connective tissue में। Second cell. Cells में हम देख लेते हैं कौन से कौन से सेल प्रेजेंट होते हैं। Fibroblast cell, plasma cell, macrophages cell, mast cell, fat cell, leukocyte cell. ये सेल प्रेजेंट होते हैं और अदर सेल भी होते हैं बट ये सेल मेन होते हैं। matrix में देख लेते हैं। matrix को Ground substance भी कहा जाता है। इनमें glycoprotein, glycosaminoglycans and water present होते हैं। अब हम इन तीनों को डीप में डिस्कस कर लेते हैं ताकि हमको समझ आ सके। ठीक है, तो पहला ले लेते हैं fibers के बारे में। fibers में हमने क्या क्या देखा था? थ्री टाइप्स के fibers देखे थे, collagen fiber, Elastic fibre और Reticular fiber. तो इनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। इनके फीचर्स क्या होंगे? जो Collagen fibres है वो कौन से प्रोटीन से मिलकर बना होता है? Collagen प्रोटीन से मिलकर बना होता है। और जो Elastic fibres है वो इलास्टिन प्रोटीन से मिलकर बना होता है। और रेटिकुलर fiber collagen प्रोटीन से ही मिलकर बना होता है। जो Reticular fibres है वो collagen fibers का ही टुकड़ा होता है। ठीक है, अब देख लेते हैं इनके कलर्स के बारे में। जो collagen fibers होता है वो वाइट कलर का होता है, Elastic fibres जो होता है वो येलो कलर का होता है और रेटिकुलर fiber जो होता है वो भी वाइट कलर का ही होता है।
अब देख लेते हैं इनके लोकेशन के बारे में। जो Collagen fibers होते हैं वो कहाँ प्रेजेंट होते हैं? बोन्स में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और जो Elastic fibres होते हैं वो ब्लड वेसल्स में प्रेजेंट होते हैं। कहाँ प्रेजेंट होते हैं? ब्लड वेसल्स में प्रेजेंट होते हैं, क्योंकि इसमें इलास्टिसिटी प्रेजेंट होती है, इसीलिए ये ब्लड वेसल में प्रेजेंट होते हैं। और बोन में Collagen fibres क्यों प्रेजेंट होता है? उसको कठोर बनाने के लिए, ठीक है। और Reticular fibres कहाँ प्रेजेंट होते हैं? लीवर में प्रेजेंट होते हैं और स्प्लीन में प्रेजेंट होते हैं। अब देख लेते हैं इसका ब्रांचिंग, ठीक है। जो Collagen fiber होते हैं वह अनब्रांचेड होते हैं, इनमें कोई ब्रांच नहीं होता। जो Collagen fiber है उसका कोई ब्रांच नहीं होता है। और Elastic fibres के ब्रांच प्रेजेंट होते हैं और Reticular fibres के भी ब्रांच प्रेजेंट होते हैं। अब देख लेते हैं इनकी इलास्टिसिटी के बारे में। जो Collagen fibres होते हैं वो नॉन इलास्टिक होते हैं, इसमें इलास्टिसिटी की गुण नहीं पाया जाता, ठीक है। जो Elastic fibres होते हैं वो उसमें इलास्टिसिटी के गुण पाए जाते हैं, ठीक है। Reticular fiber डेलिकेट होते हैं, ठीक है। ऑक्यूरेंस मीन्स ये कैसे प्रेजेंट होते हैं? जो Collagen होता है वो बंडल फॉर्म में प्रेजेंट होता है। ये इसके क्या होते हैं? बंडल प्रेजेंट होते हैं, 1 2 3 4 5 ऐसे मिलकर के बंडल फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। जो Elastic fibres होते हैं वो सिंगल होते हैं और Reticular fibres भी कैसे होते हैं? सिंगल ही होते हैं। अब देख लेते हैं cells of connective tissue के बारे में। First, fibroblast cell. Fibroblast cell large तथा फ्लैट होती है। कैसी होती है? लार्ज होती है मीन्स बड़ी होती है और फ्लैट होती है मीन्स चपटी होती है। Second, fibroblast cell spindle shaped cell होती है। कैसी शेप की सेल होती है? स्पाइंडल शेपेड सेल होती है। अब देख लेते हैं इसके लोकेशन के बारे में कि यह Fibroblast cell कहाँ कहाँ प्रेजेंट होते हैं। तो फर्स्ट लीवर में प्रेजेंट होता है और सेकेंड लिम्फोसाइट tissue में प्रेजेंट होते हैं। अब देख लेते हैं इसके फंक्शन के बारे में। First, to produce collagen and elastic fibres. जो fibers थे वो कहाँ से सिक्रेट, कहाँ से प्रोड्यूस हो रहे थे? जो ये cells है, कौन सा cells? फाइब्रोब्लास्ट जो सेल है यही प्रोड्यूस कर रहे हैं जो Collagen fibres और Elastic fibres को, ठीक है। यहीं से आ रहे हैं Collagen fibres और elastic fibres. Second, the help in wound healing. तो ये क्या करते हैं? जो Fibroblast cell है वो वुंड हीलिंग में भी हेल्प करते हैं, जो घाव हो जाता है उसको भरने में भी हेल्प करते हैं, ठीक है।
Third, to secrete matrix. जो matrix था, ठीक है, मीन्स Ground substance था, वो कहाँ से सिक्रेट हो रहा है? सेल ही सिक्रेट करते हैं matrix को, ठीक है, Fibroblast cell ही matrix का सिक्रेशन करते हैं। Second, fat cell. Fat cell को एडिपोसाइट cells भी कहते हैं। fat सेल को और किस नाम से जाना जाता है? एडिपोसाइट cells के नाम से भी जाना जाता है या कहते हैं, क्योंकि यह cells एडिपोज tissue का निर्माण करते हैं। जो एडिपोसाइट सेल है वो क्या बनाते हैं? एडिपोज tissue बनाते हैं, ठीक है। Second, fat cell oval shape के होते हैं। fat सेल कैसे शेप के होते हैं? ओवल शेप के होते हैं, जो fat को स्टोर करके रखते हैं, ठीक है। fat को स्टोर कौन सा सेल करता है? fat सेल करता है, ये याद रखना है आपको, ठीक है। थर्ड, इन cells में fat की मात्रा cells की साइज और शेप के अकॉर्डिंग अलग अलग होता है। इन cells में क्या होता है, जो सेल है उसकी साइज एंड शेप के अकॉर्डिंग उसमें fat की मात्रा प्रेजेंट होंगी। जैसे उनके cells की साइज बड़ी है तो उसमें ज़्यादा fat स्टोर रहेगा, और cells की साइज एंड शेप छोटी है तो उसमें कम fat स्टोर रहेगा, ठीक है। अब देख लेते हैं इनके लोकेशन के बारे में कि fat सेल कहाँ कहाँ प्रेजेंट होते हैं। तो फर्स्ट, एडिपोज tissue में। तो fat सेल कहाँ प्रेजेंट होते हैं? एडिपोज tissue में प्रेजेंट होते हैं। सेकेंड, फंक्शन। अब देख लेते हैं इनके फंक्शन के बारे में। फर्स्ट, शॉक एब्जॉर्प्शन मीन्स आघात से हमको बचाता है। जो अगर हम कहीं गिर गए, है ना, अगर हमें चोट लग, हम कहीं गिर गए तो हमको क्या करता है? बचाता है, अपने बॉडी को प्रिवेंट करता है किससे? चोट लगने से, ठीक है। सेकेंड, इंसुलेटर। ये क्या करता है? एक इंसुलेटर का काम करता है, मीन्स हमारे बॉडी में जो गर्मी है उसको बना के रखता है, ठीक है, उस जो हीट है उसको कंज्यूम करके रखता है। थर्ड, एनर्जी प्रोडक्शन। जो एनर्जी है उसको प्रोड्यूस करता है। जैसे कि हमारे बॉडी में जितनी अपने बॉडी को एनर्जी चाहिए उतनी अपने बॉडी को मिल जाती है, और जो बची वाली एनर्जी रहती है उसको स्टोर करके रखता है। कौन रखता है स्टोर करके? fat सेल ही उस एनर्जी को स्टोर करके रखता है, और जब हमें जरूरत पड़ती है तब यह एनर्जी हमको प्रोवाइड करवाता है और एनर्जी प्रोड्यूस करता है। क्लियर है? Third, mast cell. Mast cell basophils के समान होती है। तो Mast cell कैसी होती है? बेसोफिल्स के समान होती है। बेसोफिल्स क्या होते हैं? WBC के टाइप्स होते हैं। अब देख लेते हैं इसकी लोकेशन के बारे में।
Mast cell blood vessels में प्रेजेंट होते हैं। कहाँ प्रेजेंट होते हैं? ब्लड वेसल्स में प्रेजेंट होते हैं। अब देख लेते हैं इसके फंक्शन के बारे में। First, to produce histamine. तो Mast cell क्या प्रोड्यूस करते हैं? हिस्टामिन प्रोड्यूस करते हैं। और किससे प्रिवेंट करते हैं? इंफ्लामेशन से प्रिवेंट करने के लिए हिस्टामिन प्रोड्यूस करते हैं। एग्जाम्पल के लिए हमने अपने हैंड में जोरों से खुजा दिया, ठीक है, तो वहां पे क्या हो जाएगा? रेड रेड हो जाएगा, मीन्स इंफ्लामेशन हो जाएगा। तब Mast cell क्या करेगा? हिस्टामिन प्रोड्यूस करेगा। क्या करेगा? हिस्टामिन प्रोड्यूस करेगा और हमारे स्किन को इंफ्लामेशन से प्रिवेंट करेगा। क्लियर है? हिस्टामिन और क्या करते हैं? हमारे जो ब्लड वेसल्स हैं उसको डायलेट करने में भी हेल्प करते हैं। Second, to produce heparin. Heparin कैसा होता है? एंटीकोगुलेंट होते हैं। हिपेरिन कैसा होता है? एंटीकोगुलेंट होता है, मीन्स हमारे जो ब्लड है उसको क्लॉटिंग होने से प्रिवेंट करता है, ब्लड को क्लॉटिंग होने से बचाता है, ठीक है। Third, to produce serotonin. Serotonin क्या करता है? जो हमारे ब्लड वेसल्स है उसको कॉन्ट्रैक्ट करता है, ठीक है। Fourth, plasma cell. Plasma cell का निर्माण बी लिम्फोसाइट सेल से होती है। B lymphocyte cells means WBC का ही टाइप्स है। बी लिम्फोसाइट cells कैसा है? WBC का ही टाइप्स है। उसी से किसका निर्माण होता है? Plasma cells का निर्माण होता है। अब देख लेते हैं इसके लोकेशन के बारे में कि Plasma cell कहाँ प्रेजेंट होता है। बोन मेरो में। कहाँ प्रेजेंट होता है Plasma cell? बोन मेरो में प्रेजेंट होता है। अब देख लेते हैं इसके फंक्शन के बारे में। टू सिक्रेट्स एंटीबॉडीज। किसका सिक्रेशन करता है? एंटीबॉडी का सिक्रेशन करता है। Fifth, microglial cell. First, यह सेल WBC से विकसित होते हैं। सेकेंड, माइक्रोग्लियल cells की कोई निश्चित साइज एंड शेप नहीं होती है, अर्थात यह इनरेगुलर शेप्स की होती है। माइक्रोग्लियल शेप्स कैसे होते हैं? इनरेगुलर शेप्स के होते हैं। ये छोटे बड़े कैसे भी शेप्स के हो सकते हैं। Third, microglial cells phagocytic nature के होते हैं। ये फेगोसाइटोसिस की क्रिया द्वारा बैक्टीरिया, वायरस और डेड एंड डैमेज cells को निगलते हैं और पचा लेते हैं, मीन्स इनगल्फ कर लेते हैं और डाइजेस्ट कर लेते हैं। अब देख लेते हैं इनके लोकेशन के बारे में।
तो जो माइक्रोग्लियल सेल है वो बहुत सारे ऑर्गन्स में प्रेजेंट हो सकते हैं। उनके जो नाम है वो चेंज हो सकते हैं, बट उनके जो काम है वो चेंज नहीं हो सकते। जो उनके फंक्शन है वो चेंज नहीं हो सकते। जैसे लीवर में किस नाम से रहेगा? कूफर सेल रहेगा, वो माइक्रोग्लियल ही सेल, बट वो उसका नाम क्या रहेगा? कूफर सेल। ठीक है। सेकेंड ब्लड, ब्लड में किस नाम से रहेगा? मोनोसाइट सेल। ठीक है। थर्ड ब्रेन में, ब्रेन में माइक्रोग्लियल सेल के नाम से रहेगा। अब देख लेते हैं इसके फंक्शन के बारे में। फर्स्ट, फेगोसाइटोसिस की प्रक्रिया करता है। फेगोसाइटोसिस की प्रक्रिया में अभी हमने आगे देखे हैं कि यह क्या करता है, जो bacteria, virus, dead and damage cell है उसको इन्वॉल्व कर लेता है, मीन्स निगल लेता है और डाइजेस्ट कर लेता है, मीन्स पचा लेता है। ठीक है। सेकेंड, इन्फेक्शन से प्रिवेंट करता है, हमारे जो बॉडी है उसको इन्फेक्शन से बचाता है। Six, leucocyte cell. First, leucocyte cell छोटी मीन्स स्मॉल सेल होती है। कैसी होती है ल्यूकोसाइट सेल? स्मॉल सेल होती है। ये आकार में रेगुलर तथा इनरेगुलर हो सकते हैं। मीन्स कैसा? नियमित और अनियमित आकृति की हो सकती है। ठीक है। सेकेंड, यह cells इम्यूनिटी के माध्यम से एक डिफेंस सिस्टम मीन्स रक्षा तंत्र प्रदान करते हैं। क्या करते हैं? एक हमको रक्षा तंत्र प्रदान करते हैं। किसके माध्यम से? इम्यूनिटी के माध्यम से। ठीक है। अब देख लेते हैं इसके लोकेशन के बारे में कि ये कहाँ कहाँ प्रेजेंट होते हैं। तो फर्स्ट, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में कहाँ प्रेजेंट होते हैं? गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट। ठीक है। सेकेंड, मैमरी ग्लैंड में। ठीक है। अब देख लेते हैं इसके फंक्शन के बारे में। टू सिक्रेट एंटीबॉडीज। क्या सिक्रेट करते हैं? एंटीबॉडी सिक्रेट करते हैं। I hope आपको यह वीडियो समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।